है लो फ्रेंड्स मेराम संतोष माय सपोर्ट येसी योटुब चैल में आपको स्वागते है तो चलो शुरू करते आज का वीडियो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कॉपर प्लेट कार्थिंग किस तरह से करते हैं और उसके बार मैं आपको डिटल ने बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखिए मित्रां नो हाँ वीडियो आपको अवर्ला तो लाइक करने विसुरू नका अने अपले सर्व मित्रां पुरेंत हाँ वीडियो पोच्वा तेन सब्न नौलेज वाड़लो पाये जैन तन्ना कै प्रव्लेम आसे लिए ने माजे बड़ो शेर करा मला कमेंट करा तो तला वीडिय तो यहाए हमनने आरतिंग के लिए जुब भी मटर लगता है हो हमने यहाँ इकटा किया है तो यहाँ प्ढ़ हमने 10 kg नमक लाया है इसको खड़ा नमक भी बोलते है लोग तो यहाँ आप देख सकते हो तो इस तरह से आपको दस पेजी नमक लाना है और यह हमारा 10 kg कोइला ह तो देखते हो, और यह हमारा copper का plate है, copper का plate यूज़ करने से आपका arthing बहुत स्ट्रोंग होता है, और यह हमारा copper का तार है, तो इसे हम यहापने किस तरह से जोड रहे हैं, यहापने आप दिख सकते हो, इस तरह से आपको जोड लेना है और प्लाएर से उसको nut bolt के नीचे उसक कर सकते हो उसमें कुछ दिखकत का कम नहीं है और यहां पर हो ह् फिक देखनावा प्रosail आर्स करके दिखाऊंगा उसके बाद जहाँ से हमार तो करके दिखाएंगे पूरे बोर्ड में तो आपको वीडियो पूरा देखना है तो आपको इसका पूरा प्रोसिस मालूम हो जाएगा तो यहां पर इस तरह से इस तार को हम इसमें लगा देंगे अच्छी तरह से और प्लायर से उसको टाइट कर देंगे और इस तरह से जो ऊपर का नट बोल्ट है उसको भी हमें यहाँ पर टाइट कर लेना है तो यहाँ पर हमने नट बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट कर लिया है तो इस तरह से आपको कर के लेना है और इसके बाद आगी का प्रोस्स हम करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले गड़े में आपको नमक डालना है नमक को पूरा नहीं डालना है और उसके बाद इसके उपर हम डालेंगे कोईला कोईला भी आपको पूरा नहीं डालना है कोईला भी आपको थोड़ा है तो यहाँ पर हम किस तरह से कर रहे है उस प्रोस्स को और इसके बाद हम यहाँ पे रखेंगे copper का plate तो इस तरह से आपको copper का plate रखना है और उसे अच्छी तरह से खिसकाना है ताकि वो अच्छी तरह से नीचे बेट जाए इस तरह से आपको विठा लेना है और उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे कोईला और उसके बाद हम डालेंगे नमक तो इस तरह से आपको यहाँ में नमक डाल लेना है और एक बार हम फिर इसमें थोड़ा सा कोईला भी डालेंगे नमक के बाद तो इस तरह से इसमें हम कोईला डालेंगे पूरा तो यहां पर हमारा कोईला भी खतम हो चुका है और जो थोड़ा बचा था वो भी इसमें डाल देते हैं पूरा और इसके बाद हम इसमें 2-4 बकेट पानी भी डालेंगे तो आपको पाने भी इसमें डाल के लिए ना है तो इस तरह से आपको पाने में डालना है तो इस तरह से चार पाज बकेट आप इसमें पाने डाल सकते हैं आरम से और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यह हमारा कॉपर का वायर है जो हमने कॉपर प्लेट के साथ इसको जोड़ा है कॉपर का वायर है हमारा तो इसे इस तरह से सिधा करके लेना है ताकि हमारा जो अरतियां का वायर है ग्रिन वाला हम इसमें अरम से जोड़ सके तो इस तरह से इसको आप सिधा करके लिजी और उसके बाद इस मिट्टी को हम इसमें खीचेंगे तो इस तरह से आपको मिट्टी खीच लेना है और उसे अच्छी तरह से प्याक कर देना है इस तरह से पूरे मिट्टी को इसमें हमें डाल देना है तो यहापे आप देख सकते हैं यहापे हमने पूरे मिट्टी को यहापे खीच लेया है इसके बाद इसमें और एक बकेट हम पारे डालेंगे और इसके बाद यह हमारा अंदर से अर्थिंग का वायर आया है हम इस कॉपर वायर को साथ इस अर्थिंग के वायर को जो अर्थिंग का ग्रिन वायर है इन दोनों को हम यहापे एक साथ जोड देंगे दोस्तों ये वीडियो आपको आच्छे लगे तो लाइक कर देना हमारे चैनल को सब्स्राइब कर देना और ये वीडियो आपने दोस्तों साथ शेर भी कीजिए ताकि हमारा मोटेशन बढ़ जाए पर हम आपके लिए अच्छे वीडियो आगे भी लेकिए आएंगे तो वीडियो को कंटिन्यू किजिए ये पूरा प्रोसेस आपको मालूम हो गया रहेगा तो आर्थिंग का आपको कोई प्रोलेम ने आएगा आप पड़े आराम से आपके घर के आर्थिंग कर सकते हो और इसके बाद हम आर्थिंग भी चेक करने वाले तो आप यह पर देख सकते कि कॉपर का आप कॉपर प्रेट का यूज़ करेंगे आपके आर्थिंग कितने स्ट्रॉंग होगी तो मैं आपको चेक करके भी दिखाने वाला हूँ और उसके बाद इसमें हम यहां से इस तरह से मिट्टी डाल देगे और महिने में देख दो-चार बार आप इसमें दो-चार बकेट पानी भी डाल सकते हैं एक महिने में तो आरथिंग को पानी की भी जरूत होती है तो यहां पर हमाना आरथिंग का काम पूरा हो चुका है Smash turbine टेस्टिंग करने वाले तो यहां पर आप देख सकते है-मशीन है इसमसीन के लिए हमें आरथिंग की जरूत都是 तो यहाऊपे आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ बी यहाँ पर AC है उसके बाद यहाँ पर ऑन्वेटर बना है इसको भी आर्थिंग की जडरुत है तो यहाँ जो मशिनें निचे आपको यह दिख रहा है इसको करण लगता था जो वरकर काम करते थे उनको तो यहाँ पर दीखे इस मशिन के लिए भी हमें आर्थिंग की जरूरती तो यहाँ पर हमने आर्थिंग का काम पूरा कर लिया है और इसके बाद हम यहाँ पर आर्थिंग का टेस्टिंग करने वाले तो यहाँ पर देख सकते हो तो यहाँ पे हम सभी पलग को निकल लेते हैं और उसके बाद हम प्रॉपर तरह से जो हमारा टेस्टिंग लाँ पे उसके द्वारा हम यहाँ पे हमारा आर्थिंग को चेक करेंगे इसमें कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं मुझे मैं उसका अंसर जरूर दूँगा तो यहाँ पे दिखें टेस्टर से इस तरह से आपको खोल लेना है और उसके बाद एक वायर को हम डालेंगे फेस में हमारे राइट हेंड साइड का फेस होता है तो यह फेस और यहाँ पे हम लगा के दिखाएंगे तो यहाँ पे देखिए लाइम हमारा ज्यादा ग्लो कर रहा है तो यहाँ आप देख सकते कि कॉपर प्रेट यूज़ करने से आपका अर्थिंग कितना स्ट्रॉंग होता है त यहाँ पे आपका अर्थिंग स्ट्रॉंग होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह सोवैट का बल्म है हमारा तो यहाँ पे भी देखिए हम चेक करते हैं तो यहाँ पे भी ग्लो कर रहा है यहाँ आप देख सकते हो तो यहाँ पे हमने सभी पॉइंट को आर्थिंग क का connection किया प्रॉपरली इसको थोड़ा हिलाना पड़ेगा तो यहाप देख सकते हुए आर्थिंग हमारा ओके है यहापे उसके बाद हम यहापे चेक कर लेंगे तो यहापे देखिए लांग हमारा गलोग कर रहा है तो इस तरह से आप इस लांग द्वारा आपना आर्थिंग चेक कर सकते हुए और उसके आला आप मल्टिमेटर से भी चेक कर सकते ज़रा हमचे कुर्यी मरति सब्स्क्राइबेर् फिवर्स असलते तेन्ने अपनल चैनलला सब्स्क्राइब करेले विशरू नका और ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर देना अच्छा नहीं लग रहा है तो डिसलाइक भी कर देना कोई प्रॉब्लियम नहीं और हमारे चैनल को सब्स्राइब कर दो और ये वीडियो अपने दोस्तों का शेर भी कीजिए थाकि हमारा मूटेशन बढ़ जाएं और हम आपके लिए अच्छे वीडियो आगे भी लेके आएंगे तो आज के लिए इतना ही तो मिलते ने श्टूडियो में तब तक के लिए बाइबाई